जट शिरी अकाल जी अमीद करना तुसी सारे वदिया थे ठीक ठाख होंगे अधे तो आड़ी अपने पीएस्टेट जा सीटेट दे एक्जाम दी जो प्रेपरेशन है वदिया जा रही होएगी सो आज दिया सी इस वीडियो दे वेच कंटिन्यू करांगे अपने इवीएस आले पार्ट नूँँ इवीएस दे हुन तक अगर मैं गल करां ता दास पार्ट असी कर चुके हैं अधे साड़ा ही आज दा लेवंथ पार्ट होएगा जी इवीएस दा सो अगर तुसी पहला ने दास पार्ट नहीं देखे ता उपपर आई बटन ते प्ले लिस्ता जाके लोग वीडियो से लिंक आ रहे होएगा वह पार्ट तुसी देख सकते हूं इस तो लाबा सीडीपी इंग्लिश पैड़ागोजी ठीक है जाके लोग सब्जेक्ट लेवर्स कंप्लीट हो चुका है इस तो बद आपां एंसी क्यों जड़े हैं वो कर रहे हैं हलांके थी दे नाल नाल भी आपां एंसी क्यों किते सीगे सो इस लड़ी देविच आसी स्टार्ट करांगे आज फ्रिक्शन रगड़ तो नौमें पार्ट देविच आसी दसमें देविच प्रेशर उसे नाल ही मिलदा जुलदा टॉपिक है फ्रिक्शन जा रगड़ तो काफी इंपोर्टेंट है अगर आपा दो यार तेही दे पेपर देविच आया होया सीगा सो हालांके वो टॉपिक जड़ा हैगा फ्रिक्शन नाल भी लेट करता थी आते नाल दी न प्रिक्शन जा रगड़ की हुंदिया जी सो दा फोर्स बिच अपोज़स दा मोशन ऑफ एन अब्जेक्ट इस कॉल्ड फोर्स ऑफ्रिक्शन जा रगड़ इक तरह दा बाल ही हुंदा गा आसी फोर्से बिच पढ़े आगा कि इसनों असी संपर्क बाल जेड़ा हैगा वह सो एक तरह दा वाल ही हुंदा है जो बस्तू दी गती दा विरोध कर दा है सो रगड़ वाल हमेशा अगर कोई बस्तू मोशन दे विच्च है न मतलब वो गती दे विच्च है तो हमेशा उस बस्तू नों सब्जेक्ट नों रोकन दी जो कोशिश करेगा उसनों आसी बोल दे वोक से मन लो जя अंखे लेख हैं यह मन्ना फॉकिरों पूशिंग पूशेग लग लाग रहे आगा array इस दीषए लिए बत्ष चेल रोखान दी कोशिश करदाय। ज़ें लोगड रगड बाल जिद कर स्कत्र दी है ना जिड़ा रगडबाल है हुम हमेशा बस तू दी गती तो उल्ट दिशाबल लगदा है ए पॉइंट उसी नोड कर ले ओ बहुत इंपोर्टेंट लाइन है मैं एक वार फेर रिपीट कर देयां एथे देखो वक्से दी जड़ा वक्सा अगा उथी गती अगेन उसी इस जा गया हुगा तो काफी चीजा ने अपने आड़े दो आड़े एवन तुसी कोई बॉल है देखो उसनों तुसी किसे ग्राउंट ते रोड देनने हो स्टार्टिंग दे थोड़ी स्पीड नाल ता अन्नों पता के हॉली हॉली कर दे ओ बहुत रुख जान दिया अपने देख दिया हुआ हां जी नेक्स्ट रोड़े सी गल करांगे कॉज ऑफ प्रिक्शन के जो रगड जिसी में गल किती हो दा कारण की है के जड़ी रगड है जी ओ लग दी क्यों हो दा कारण की है ठीक है थोड़ा जा पईनों समय लेने हैं कि वहां रीजन दे वेचे एक क्व बोलांगे निजम तामा से प्रिजेक्शन की बोलांगे उबार उन देखो आपा सिंपल एक्जम्पल नहीं समझन दी कोशिश करने आप ज्यादा कॉंप्लिकेटर नियरू करांगे यह तरीके ना तुसी दो जिड़ियां इसे सर्फिस देख सकते हूं मनलों यह कोई शड़ रपड़ है वो बिल्कुल पद्री नहीं हैगी तो दूसे केसे बिच देखो मनलों यह किसे शड़की यह तुगड़ा आ देखो किना समतल है ना सेकंड आला पौर्षण जड़ा है गा पिक्चर दा वो किना समतल है तो मैं सेकंड आले नो की बोलूंगा जी समतल ठीक है जम मुलाइम बोल दो सम्तल सता तो पहली मेरी सता केडि आगी जिन्हों मैं बोलूंगा खोटरी सथा न, पहली मेरी आगी जि खोटरी सथा मैं पंजबी की लिख रहे हैं थे तो जिन्हों इंग्लिष दे बिच राफ बोल देयां, इंग्लिष आले स्टूडेंट हो सकते हैं, जिन्हों इंग्लिष दे बिच राफ कहांगे, दूसरी मेरी आगी जी मुलाइम, ठीक है, मुलाइम सता, बिल्कुल, साफ सता जा मुलाइम सता, सो मुलाइम नूँ असी बोल दे देख रहे हैं ना मतलब सारा साफ नी सारा इकसार नी हैगा तो जिड़ा उबड़ खाब बड़ इननु यसी की बोल दिने जी निजमतामा जा उबार ठीक है रेगुलेरिटी और प्रजेक्शन इननों यसी बोल दियां तो इनना दे करके ही कोई बस्तू होली होली करके रुख प्रफिक्शन दा कारण किये किसे बस्तू धी गतीदे विच होली होली रुकावट जांदीए उदा कारण है का जी सता ते मजूद अनिजमतामा जा उबार ठीक है हुणा के तो अनुए भी पता लाग गया सता दो तरांदी हो सक दिया एक होगी खुर्दरी जिसनों मैं रफ केहा दूसरी मेरी सता होगी जी मलाइम जिसनों मैं समूथ केहा होन तो अनुख कुद इत् exhaust आइडिया हो गया होईगा कि जो मेरी राफ सता है जो मेरी खुर्दरी सता है एदे उपर आनिजमतामा ज्यादा ह होँँ दियाने इसी अउल्ट समूव ते उपर आनिजमतामा का थूँ दियाने सो एदा मतलब रगड़ल किते ज्यादा लगूगा ठीक है जो रगडबाल हो काट लगवा थिकाય पीया मतलब बस तु ज्यादा कती करूगी गहं यहां सिंपल तुसी ना मतलब डिरेट। भी देख साक्ते हो तुसी बॉल नो रोड के देख लो ठीक कर या इसके बॉल नो मुलाइम आ गया मकाबले रगडबल ज्यादा गा इस दे बॉल तो फार्ष ते रगडबल काट कै बॉल ज्यादा कि गती होली होगी सो इस दे उल्ट फर्ष दे उपर की सीगा वह इतरह निमलाइम सता आगी होदे उपर अगडबाल काट है दागर के गती बद गी मतलब जो बॉल है वो ज्यादा दूर जाके रुकी सो बस इना कंसेप्ट सीगा थोड़ा जा देखो साइंस जेड़ा है गा थ सब्सक्राइब कोशिश करना अधे मैं उमीद करना कि तो अन्हों समझ आ रही है होड़ी नेक्स्ट मेरे कोल आगया टाइपस ऑफ फ्रिक्शन रगड निया किस्मा बढ़ियां इंपॉर्टेंट ने रगड निया सो पहली किसमा आगी मेरे कोल स्टैटिक फ्रिक्शन सो ना नाम हुंदागा स्थितिक रगड हलागे पैंसल ना थोड़ा रिखना डिफिकल्ट है इस तो बात जड़ा स्लाइडिंग फ्रिक्शन आ गया इंगली शाली तरेक्टी नोट कर सकने हो इसनों आसी बोल दिया जी सरकंशी रगड बढ़ा इंपॉर्टेंट कोशन इतो पर देख रही होएगी तो इन्हों अपर थोड़ा यह समय लेने एक बार देखो आप बॉक्स है तो जिदो भी बॉक्स अपनी जगा दे उपर प्या यह आला बॉक्स जड़ा उपर लागा मतलब इदा नो मोशन लिखे आगा ना मतलब जिदो हजे ही प्या आगा किसी जग देउल्ट जा हजे एसे एनू हलोणा स्टाट ही किता इदा समय लो जा है खडी है इदू समय लो ओधो जो रगड लाग दी ओदा नाम हुंदा जी स्थेतिक रगड ओधा नाम हुंदा रिखड इस्तो लाबा जिदो देखो स्लाइडिंग मोशन हूँन आप डबब्य नूह लोना शुरू करता हुन डबा मूफ का रहे है दनू जो ए बॉक्स है मूफ का रहे है दनू ता हुन जो ए रगड फील करता मूफ करते हुए गती करते हुए उन्हों असी बोल देया स्लाइडिंग फ्रिक्षन पंजाबी देविचे सरकंशी रगड देखो डबा जिड़ा अधियां दे टायर हुन देने ठीक है जी सो मतलब जो भी रोल आली आगी है दा जि मैं के थे कोई मतलब बॉक्स लालो जो बेलना कार दागा ठीक है स्लेंडरी कल एगा और रोल का रहे है दा मोशन दे बिचे रोल का रहे है गा ता ओ फ्रिक्षन केडिया आगी जी साठी र लेंडर वर्गत आगर के जो रगड़े फील करूगा जो रगड़े लगूगी तोरे जान देते उन्हों वसी बोलांगे बेलनी रगड़ देखो जो अपने सोई देखी वार सलेंडर हुंदे ने है रेड कलर हुंदा उनना दा सो रेड़ भी खत्रे दा निशान है क्योंकि मतलब मोस भी तुसी देख्या होगा सो साइंसे विच हर एक चीज़ दा रीजन हैगा इस तो लाबा जिदो आपनो रोड देयां देखो उन्हों बड़ी असानी नल आपा थल्ले रोड़ के भी एक थां तो दूजी थां लाए जानने है इस तो लाबा उनना कोई डबा पार होगे देखो उन्हों सरकाके लेके जाना पोगा ना ओ थोड़ा जा उखा गा तो बेलना ली चीज़ते हमेश्या जो रगड है जी ओ कट लाग दिया तो एक होगी बेलनी रगड सो तिन्नो दो नू बतला लागे उन्हों अपनों पेपर देविच क्वेशन की होंदा होंदी है सब्तो जादा केड़ी होएगी नंबर दो ते केड़ी होएगी सब्तो कट केड़ी होएगी एही अपना मेन क्वेशन है इस टॉपिक दा सो अगर तुसी इन्हों त्यानल समझों ताहां पहले देविच्च नो मोशन है मतलब गती होई नहीं डबा खड़ी है तो खड़ा हुआ जहां चलना ही स्टार्ट कीता हो जो थो रगण फील कर रहे है वह सबसंतो ज्यादा होगी मतल्स थितिख रगड सब्तो ज्यादा होगी वंदिवल मूखो देना इफ श्थितिक रगड सब्तों ज्यादा हों दिया नंबर दो ते आ जोगी सरकनशील crasu अस अं तुपाइंट टू वी रमेंबर के इत्थों एक बहुत इंपॉटेंट कॉश्चन तो अड़ा अपकमिंग एक्जाम देविच बांग सकते इनना सीकुइंस पुछ तक देने के तिन तरह दी रगड है जी दसो केडी रगड जादा हुं दिया केडी रगड काट हुं दिया हमे बेलनी रगड आते सब तो बद गती फिर केडी रगड होएगी किसे बस तो दी बेलनी रगड देवेचे कोखे बेलनी रगड काट हुं दिया है तो आई होप कि ये पूरी दी पूरी स्लाइड तो अनो समझ आगी होएगी हाँ जी नेक्स्ट आपा स्लाइड दे विच करांगे अडवांटेज ओफ प्रिक्शन रगड दे फैदे हुं देखो रगड दे कुछ फैदे भी ने कुछ डिसडवांटेज चा कहलो नुकसान भी ने तो सब तो पहला आपा फैदान दी गल कर देया है एथे तुसी डिया थोड़ा जो लहकर फिर पेंच अख लेंने फिर अगल नहीं अगर ए रगड नाहमें गर तो स्टार्ट कर देना सी फिर उन्हें लिखी जाना सी चलना स्टार्ट कर देना सी फिर उन्हें चली जाना सी ठीक है तो अपर ज्यादा डिटेल दे विछ नहीं पामागे रगड दे फैदे बहुत ने रगड ना सी चल सक्देयां तोर सक्देयां लिख सक्देयां इस तो लाबा खोज होई है ना पत्रानू रगड के उस तरीके नाल ओतों भी रगड चली है मतलब साइंस बहुत स्टार्टिंग तो है गी है तो इन्हीं में ज्यादा डिटेल च नहीं जाओंगा नहीं क्लास फिर थोड़ी जी लंबी हो जान दिये किते नहीं किते आप टॉपिक तक ही जूतियाँ दे तले का स्जान देने हिर रगड है कि दियेत अजलब जित्हों जीमशीना यान जी दुद्धभी दो बड़ियां मशीना चल दिया है नो देना बबढ बच टुटपाज हुनियूगं पई तोल आवब गवास्ट अगर तुसे लिखवर जडाप है में खैना और फैदा नुब्र उसके बार jjp मैं सब्सक्राइब करना फिक ऌता हो Ste do के डियांटकी इस नामेर नक्सान के सानू साण यहां वैजुन है जाता हो जांदा ही你有 आई होप कि याली स्लाइड भी तो नू समझ आगी होएगी जिनने में की पॉइंट लिखोना है जुरूर कितने किते नोट कर लो बहुत काम देनेंगे पेपर देनेडे तो नुए हांजी नेक्स अपगाल करांगे ways of increasing friction रगणों बदा उंदे टांग अथे इसदे नाली अपगाल करांगे ways of decreasing friction रगण नू कटाउं दे टांग एथो अपनू अपने previous year exam दे विच question आई होए ने त्या आना देखना लेटराओन आपको question जड़े है गे ने वो भी discuss करांगे तो अगर आसी रगण नू बदाउना चौणे है कई जगा ते सानू load हुं दिये जी कि बदाया जावे ता शी कार सकतें अब देखो एक reason दा बिल्कुल simple है अगर तुसीर अगर नू बदाऊना ना ता सटा जड़ी हैगी जी सटा नू खुर्दरा कर्देओ ठीक है जी सटा नू खुर्दरा कर्देओ ता तुसीर अगर नू सब्सक्राइब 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 द्वारा लगाए गे रगडबाल नू द्रावर अगड़ जा ड्रैक हैं देहन सो एक ते नमा शब्द आ गया ड्रैग द्रावर अगड़ ते ड्रैक दा मतलब इक्क्यूई है उने इते तारल की ने पहला था तारल मतलब कोई भी चीज जेड़ी पाणी बांग है जिमें पूर भी जडियां आगए खिष्टियां बगेर आगए ता उन भी पाणी दे विच तैर दियाने ताहुण उन्ना दे उपर भी ता रगड लगरे आ हुगा मनलो ये मच्छी है मनलो इते पाणी दे विच्छे जारा पाणी आदे आड़ी द्वाले तो मच्छी अगर इद् तरल रगड बाल लगए जिम्हें पाणी है तो लुग शेय। थितनी पता होगा के हैं की से घ्रेमा सोगी है। स्ट्रीम लाइन तिकोनी जी शेप हुंदी अगे तो इस तरीके नल सो इस तो लावा किष्टियां दी यह ना मतलब पाणी याले जहाद जान दी यह अगे तो अगर तुसी देखी होगे सो इदा भी कारण है जी दे पिछे भी साइन्स है कि इदा दी शेप जो स्ट्रीम लाइन जीड़ी शेप हुंदी है एदे उत्ते रगडबल कट लाग दी है तांगर कि फिश बगेराणू या दूजियां चीजानू तैरन दे विचे सान नहीं हुंदी है पाणी दे बिच मू पर दे बिच आया होया थी दो हियार तैई दा जो यह सा पेपर सीगा ओ इन्हा जादे इजी निसी का बहुत बदी होदा लेवल सीगा पहला इंशे पार्ट दे विच भी और डी काफी कुछ डिसक्स कर चुकिया या शे तो आठी याद दास पार्ट दे बिच इनने भी यूद पेपर ऑन कोल बिंटर नाइट देस हेल्ट हिम तो कीप हिमसेल्फ वाम विकॉज एक थंडी रात नू अखवार्दियां कुछ पर्ता नाल अपने अपने अपनू लुबे इट लिया ठीक है ते इसने उसनू अपने आपने आपनू गर्म रखन विच मदद कीती इस अखवार दे विच दियां पर्ता दे विच रगड होएगी उदे नाल गर्मी पैदा हूं दिया कहने तांग करके ओ निगा रहा बी ऑप्शन एयर ट्रैप बिट्वीन दा लेयर्स ऑफ निउजपेपर इस बैर कंड़क्टर ऑफ हीट ठीक है कहने अखवार निया पर्ता द अगे नियूजपेपर इड़ा इस अखवार इस अखवार दा कुई ज्यादा ताप मांसी गा आले दो आले नालो देखो एता कुई लॉजिक नहीं बांदा तो इदे विचे देखो एक क्वेश्चन दित्ता होया है ते पहला तुसी खुट ट्राई करो दा की आंसर आउग इनने सौक्य कॉष्चन नहीं आरे पेपर देविच इस कॉष्चन देविच देखो ते आनली हीट टेंपरेचर इनना दिगल हो रही है तो बाद ही मेभी अगली गलास अपने हीट ते आवे जा उस तो नेक्स आ सकती है तो इस फ्रिक्शन भी टॉपिक कवर होया जी हीट सब्सक्राइब कवर होया जो दोनों चीज़ां कवर हों जाने थे हीट दा एकल अपना अलग टॉपिक हैगा तो इस चारां दे विच्चो पहला गा फ्रिक्शन बेट्वीन दा लेयर्ट ऑफ निउस्पेपर प्रडूस हीट क्यों नहीं हीट प्रडूस किती देखो कोई ज सब्सक्राइब बिट्वीन दा लेयर्ट ऑफ निउस्पेपर इज़ा बैड कंडॉक्टर ओफ हीट देखोए थे जो कंसेप्ट लग रहे है जी अपने हीट आले पोर्शन चो लग रहे हागा मैं जान पुछ कि क्वेशन इत्वे लेक्श आया है हीट आला चैप्टर जोग करांगे वोदे बिच एक कंसेप्ट आऊगा अपना एयर इजा एयर इजा बैड कंडॉक्टर ओफ हीट बाद कंडॉक्टर ओफ हीट मतलब जो एयर है जिदो अखवारनी होणे लेवे इटले और फसी रहेगी जो के बैड कंडॉक्टर ओफ हीट है इसने हीट पगे रहे न कि लग रहे है बी अधे पेपर दा भी अंसर की सीगा ऑप्शन भी के एयर इजा बैड कंडॉक्टर ओफीट सो दे कोर्डिंग अपना बी इस दा राइट आंसर तो देखो इद्धा अपनू क्वेश्चन अवर हो रहे है नाल अपना हीट अला भी हो रहे है हाला कि क्यों ए थोड़ा जाए हीट नाल भी लेट एगा देखो जो फ्रिक्षन है बिटमीन दा लेयर देखो अखवार दिया लेयर देविच ना पतला जडिया पर्ता ने उनना दे बिचली रगण नाल गर्मी देखो इननी बहुत ज़्यादा पैदा नहीं होंदी है को लॉजिक नहीं है सब्सक्राइब ज़्यादा लंबी होजेगी अपने अपना टॉपिक ही होएगा हीट तांगर की दूमें हीट पड़ा रहे हूंगा चीजहां तो नहीं वदिया त्रिक ना समझाओंगी है वो थे अपर टेंप्रेचर दी भी गल करांगे इस तो लाब एक होर क्वेशन सीग कि एक दा टेंप्रेचर ता सेंथी डिगरी सेल्सियस है जी ठीक है इब मेभी मैं तो नूँ पहला नहीं किसे क्लास च दस्य होवे एक दा टेंप्रेचर ठन में पॉंट 6 डिगरी फार्न हीट है यह दित्ता होया सी दो जाने दे नाम सीगे सो एक दा रागव सी दूसरे दा मैंने उग्जेक्ट नहीं जान तो तुसी ए भी कोई भी परसन मन सकते हो तो नीचे दित्ता होया सीगा मालो यह ए परसन है बी परसन है सो यह अपना टेंप्रेचर ना लेटर आया होया सीगा सो मेभी मैं तो पहला भी किसे क्लास दे बिच दसता अगर नहीं दसता है ता मै हीट दे विच द्वारा दसूंगा कि 70 डिगरी सेल्सियस भी अपना नॉर्मल टेंप्रेचर है वो डिगरी से विच है आते जिड़े अपा थर्मामीटर ना माप दे है उथे 90.6 भी जड़ा हैगा अपना डिगरी फारन हीट दे विच नॉर्मल टेंप्रेचर है तो पहली दित्यी सि के एनों बद बखा रहा है दोझी अफशन दित्यी बखा रहा है बहुत है ने वेभी बी लाता होँ वे तो कि वी ठान्यवे पधिड़े बैली अपनु ज्यादा लग दिया ए एक उप्शन सी दोना नूर्मेट नू सेम ही टेंपरेचर है एक कसी गा मतलब दोने जड़े हैं गेने बखार तो सफर का रहे ने तो इट आउनसर आउना सी दुन्हां दा टेंपरेचर हो सेम है जा कर लो दुन्हे नॉर्मल ने कुछ बूडी टेंपरेचर अपना डिगरी सेटी चुन्दा सेंटी फार्न हीट दे विच उन्दा ठनवे पॉइंट शेडिगरी अगर नहीं किता होया तो सबने रुकेस्ट करना कि तुसी जुरूरे दोने कॉश्चन देखो दो यार जेड़ा अपना तेईदा पेपर आया सीगा तो अपने आप पता लागजेगा इस तो लाबाव दे विचो एविच दे तुसी चिन्ने मर्जी कॉश्चन चाक्के कर ल पहले 10-11 पाड़ देविची कर चुके हो वाले सारे कंसेप्ट सो अगर किसे ने पहले यह वीडियो नहीं देखिया तो जुरूर जाके देखो फुना पर चल देया अपने आगले कॉश्चन वाल हाँ जी कॉश्चन नमबर सेकेंड ए पिक्चरों थे पेपर दी बहुत ज्यादा क्लियर नीसी तांगर के नमाए खुदी टाइप कीता है इस भी अपलाई ओयल आउन डोर हिंजन्स ता फ्रिक्शन बिल केंदे जिदो सी दरवाज्ये दे कुण्डिया ते ते ल लगा दिन तेल लगा दिन्या ता इदे नाल रगडबल जाके लोग फ्रिक्शन दे विच की चेंज आऊगा ठीक है मैं ता नो औरेडी दस चुका है इस कोश्चन आंसर तुसी मैंनू आपने आप ऑप्शन दे विच कमेंट बॉक्स से भी दस होंगे के केड़ा होगा A B C जा फे D पह तरह लोग डियो अप्शन है गिया कि रगड़ ते कोई फरकी नहीं पेंदा तेल लाके ठीक है कि रगडबल उन्हीं रहें जिए जिन्हीं पहला सीगी तो यदा की सही अंसर आओगा जूरूर मैंनू कमेंट बॉक्स से भी दसे हो क्लास वदिया लगी होए तो वीडियो न प्रवाच वर वाची